सवाल है दुश्मन की सीमा में बिना पता लगे घुसकर उस पर जोरदार हमला करने के बाद देना नुकसान उठाए लौट आने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है जवाब है इस तरह के एक बॉमर की मदद से दुश्मन पर अपना दबदबा बनाये रखने की होड की कारण पिछले सो बरसों में बॉमर्स का विकास बड़ी तेजी से हुआ है मगर लडाई के मैदान में ये इतने महत्वपूर और अनिवार हत्यार कैसे बन गए आपसी तकराव और युद्ध हमेशा से ही मानव के अस्थित्व का एक हिस्सा रहे हैं और जीत हमेशा उसी की हुई है जिसके पास ज्यादा उन्नत टेकनोलोजी होती है सदियों से दुश्मन पर नई तलवार, तोप, टैंक या टॉपीडो से आकस्मिक हमले तो होते आए हैं पर हमेशा ये हमले समुद्र में या सख्त और सुखी जमीन पर ही होते थे ज़रा कलपना कीजे कि जब दुश्मन पर पहली बार हवा से हमला हुआ होगा तो उसे कैसा जटका लगा होगा तस्तावेश के हिसाब से पहली बार हवाई जहाज से बंब सन 1911 में लिब्या में गिराये गया था इटालियन अफसर जियूलियो गैपोटी ने अपने तुर्क दुश्मनों पर इसे गिराये था जिन्होंने इससे नहायद घट्या हरकत करार दिया था सोचने का वो भी एक नज़रिया है आज ये सोचना भी है संभवसा लगता है कि उस समय युद्ध का ये कितना अजीबो गरीब तरीका रहा होगा क्योंकि कुछ साल पहले ही तो हवाई जहास की खोज हुई थी लकड़ी और कपड़े से बनी इन शांदार मशीनों को एड़वर्ड के वनशज फ्लाइंग मशीन्स कहते थे बेखबर दुश्मन पर बम ले जाकर अचानक से हवाई हमला करना आपको युद्ध में बड़ा फाइदा पहुँचाता है वो आपके हमले का जबाब नहीं दे पाता है कितनी घलत बात है शुरुआती बाउमर ज़्यादा सोफिस्टिकेटिड नहीं थे दरसल वो बाउमर थे ही नहीं ये है ब्रिस्टल F2B जसमें V12 रोल्स रोइस फालकन 3 एंजन लगा है बुन्यादी तोर पर लकडी और कपड़े से तयार किया गया ये विमान सब 1917 का है अपने जमाने के हिसाब से बहुत बुर्तिला था मूल रूप से फाइटर था तो उल्ले ने और दूसरे विमानों को गिराने के लिए इसे बनाया गया था तो ऐसी मशीन से बंप कैसे गिराए जा सकते है नीची उड़ान धरते हुए आपको खुद अपना टागेट देखना होता था नैविगेशन के लिए कोई मदद मौजूद नहीं थी दूर तक ठीक से देख सके इसलिए दिन का साफ होना बेहत जरूरी था टागेट दिख जाने के बाद आप ऐसे बंप उठाकर उसे बगल से नीचे फोट देते थे गोल मिलाकर बस इतना ही किया जाता था निशाने पर बंप गिरा पाना बड़ा ही मुश्किल हुआ करता था चलिए करके दिखाता हूँ वो रहा मेरा निशाना और यह है मेरा बंप उड़ा दूँगा दर्वाजा खुलता था और बंप गिरा दिया जाता था परिशानी ये थी कि आप निशाने के ठीक उपर आकर बंप गिराते थे सीधा नीचे गिरनी की बजाए बम निशाने से आगे जाकर गिरता था एक्राफ का मुमेंटम बम को भी मिलता था वो उसी दिशा में आगे जाता था और निशाना चूप जाता था दरवाजा खुलेगा बम गिराया जायका दरवाजा खुला बम गिरा दिया बम को मिलने वाले मुमेंटम को ध्यान में रखते हुए निशाने से पहले ही बम को गिराने से वो सही जगर पहुचता था सही अन्नाजा लगाना बहुत महत्वफ़ून था जैसा आपने देखा मैंने सही निशाना लगाया था पर सच यही है कि किसी युद्ध के दौरान मामला किस्मत के हाथ होगा निशाने पर बम गिरे इस संभावना को बढ़ाने के लिए ज़्यादा बम गिराना एक समाधान था इस मकसद को ध्यान में रखते हुए पहला बॉमर बनाया गया ज्यादा शक्तिशाली एंजन के लगाने से बहुत फरक आया ये सन 1934 में बना हौकर हाइन है जिसमें 640 हौस पावर का रॉल्स रॉयस केस्ट्रिल एंजन लगा था और इसी कारण वो ऐक्राफ्ट को मेटल से बना कर मजबूती दे पाय थे वो ज्यादा दूर तक ज्यादा तेजी से उड़ सकता था और उसमें ज्यादा बम ले जाए जा सकते थे कुछ रैक्स सिर्फ बम रखने के लिए बनाय गए थे इस बॉमर से ज्यादा बम कम समय में सही निशाने पर फेके जा सकते थे पर दूसरे विश्मन युद्ध की शुरुआत से पहले तक बॉमर्स का दबदबा खत्म होने लगा था नए हथियार और रेडार टिकनोलोजी के आ जाने से दुश्मन को आते हुए बॉमर का पता लग जाता था बॉमर अपना काम कर पाए उसके पहले ही उसे मार गिराया जाता था ऐसी बाते होने लगी थी कि हवाई बंबारी के अभियान बंद कर देने चाहिए दुश्मन में बड़ी खलब जगे पर मार किया है वो ऐसा कैसे कर सकता है पर सन 1942 में एक ऐसा नया विशाल बॉमर विकसित हुआ जिसने युद्ध में मित्र राश्ट्रो की तकदीर ही बदल डाली थी इसमें हर सवाल का मोतोर जवाब था और बहुत ज्यादा विनाश की क्षमता भी थी ये शांदार एक्राफ एवरो लांकस्टर है जिसने बहुत से पाइलर्ट्स को हीरो बनवा दिया सन 1942 में इसे प्रिटिश वायू सेरा में शामिल किया गया था सन 1945 में युद्ध खत्म होने तक 7000 विमानों ने युद्ध में हिस्सा लिया था प्रिटिन द्वारा की गई हवाई बंबारी का दो तिहाई हिस्सा इनी ने गिराया था बॉमर्स के सामरिक महत्मों को बड़ी दमदारी से फिर उसकी जिगर पर पहुँचा दिया था तो लांकस्टर इतना कुछ कैसे हासिल कर पाई थे सबसे पहली और सबसे महत्मों की बात पावर की बहुताया थी एड़ हजार होस्ट पावर वाले चार शांदार रोल्स रोएस्ट मरलिन एंजिन थे ये बही एंजिन थे जिन्नोंने स्पिट फायर को अद्भुत सफलता दिलाई थी बारह सिलिंडर अर्टालिस बैल वाले मरलिन एंजिन की किपैसिकी 27 मीटर थी इन एंजिनों के साथ 6 बड़े फ्यूल टैंक थे जो इस बॉमर को 32 किलोमेटर की रेंज देते थे ये बॉमर 6000 मीटर की उचाई पर 440 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ़तार से उन पाते थे इसलिए दुश्मन की गोली बारी की पहुच से उपर रहते थे लैंकेस्टर को किसी पाइटर या किसी अन्यसाधारन हवाई जहाज में थोड़ा बहुत फिर बदल करके बॉमर नहीं बनाए गया था उसे उसकी बम रखने की जगे की इर्दगिर्धी डिजाइन किया गया था ये बम रखने की जगे ऐसी वैसी नहीं थी दस मीटर बाई डेड़ मीटर की इस जगे में दस तन वजन के बम रखे जा सकते थे इसमें अलग अलग तरह के कई बम एक साथ रखे जा सकते थे ये अठारा सौ किलो का बम जो पूरी सड़क तबाह कर सकता था ये बड़ा टॉल बॉय बंप चोवन सो किलो वजनी था कारखानों जैसी मजबूत और बड़ी इमारतों को बरबाद करने की ख्षमता रखता था और इस ग्रैंड स्लैम अर्थक्वेक बंप का अपना वजन ही दस तन था ये अब तक बनाया गया सबसे भारी बंप था ये 9 मीटर मोटे कॉंक्रीट को भेच सकता था रीन्फोर्स मिलिटरी इंस्टॉलेशन को तहस नहस करने की ख्षमता रखता था इस विशाल सखीरे को लेकर लैंकेस्टर बॉमर ने बंपारी की प्रभावशाली मुहिम शुरू कर दी थी बंपारी परंपरागत सैनिक ठिकारों तक ही सीवित नहीं रह गी थी शहर, कालखाने और आम नागरिक भी हमलों का शिकार बने थी इन हमलों का जवाब देने की जमनी ने अपने रेडारों में धारी सुभार किया वॉमर स्क्वाडरन का पता 160 किलोमेटर दूर से ही लग जाता था लैंकेस्टर का एर फ्रेम पूरी तरह धातू का बना था बेहत मजबूत था और हर जगए पर गनज मौजूद थे जान बचाने का सबसे अच्छा तरीका था कि आप रात के अंहिरे में उडान भरे युद्र के दोरान जदातर लैंकेस्टर्स ने ऐसा ही किया था अकेले बॉमर को लेकर दूर हमला बोलना तो आत्म हत्या करने जैसा था रात ने उडान भरने से जान का खत्रा कम हो जाता था पर विमान का नविकेशन और टागेट पहचानना मुश्किल हो जाता था साड़े 4000 मीटर की उचाई पर 440 किलो मीटर प्रती घंटे की रिफ्टार से उड़ते हुए टागेट को पहचानना और उस पर हमला करना कितना मुश्किल होता होगा नाए ट्रेट्स पर जाने वालों को इसकी आदत हो गए थी इसे वो ब्लाइंड बॉमिंग कहते थे अगर आप नक्षे पर अपने टागेट को जानते हैं इस तरीके को डेड रेकनिंग कहते हैं इस काम को आसान बनाने के लिए लैंकस्टर में कई इलेक्ट्रोनिक उपकरन लगाये गए थे इस प्रकार के सर्वस्रेश सिस्टम को नाम दिया गया था H2S इसे बाद में बने लैंकस्टर में यहां नीचे इस पॉड में लगाया गया था यह रेडार पर आधारित था और नविगेटर को विमान के नीचे और आगे आने वाले लैंड मार्क्स की जानकारी देता था ताकि सरूरी दिशा परिवर्तन किया जा सके जब टागेट का पता मिल जाता था तब एक कंप्यूटर की मदद से बॉम एमर का काम शुरू होता था वो बम गिराने का सही समय तेय करता था यह काम कुछ इस तरह किया जाता था तो शुरू करते हैं मैं करीब 40 किलो मीटर प्रती घंटे की रिफ्तार से फिसलता हुआ नीचे जाओंगा टागेट यहां से करीब 50 मीटर दूर है और इस बम का वजन करीब सवा 2 किलो है तो मेरा अंदाज़ा है कि करीब 10 मीटर पहले मुझे बम गिराना होगा ठेक है तो एक कोशिश करते हैं चले और अब मैं बम गिराओंगा इतनी सारी टेकनोलोजी के बाद भी बम गिराना किस्मत का खेल था परसन 1943 में अपनी एक मुहिम के दौरान सही जगह पर बम गिराने में लाइंकस्टर को नाटकिये सफलता मिली थी डैम बस्टर बम गिराने का वाक्या बंबारी का सबसे मशूर वाक्या है इन रेड्स का मकसद रूर नदी पर बले तून बादों को नुखसान पहुँचाना था जर्मनी के आध्योगी इलाके की 76 पतिशत जल वित्रन वबस्था को अस्तिवेस्ट और जर्मन मैनुफेक्टरिंग इंडस्री को ठप करा देने का इरादा था ये खास अब की बम इस तरह डिजाइन किया गया था कि वो गिरते बग्त 500 आर्पियम से उल्टा घूमे ऐसा करने से पानी पर टकराते ही बम उच्छलना शुरू कर देगा और बांध में लगे सुरक्षा बैरियर को लांग जाएगा जब वो बांध की दिवार से टकरा कर डूवेगा तो ऐसी जगर जाकर फटेगा जहां सबसे ज़्यादा नुक्सान होने की संभावना है सही उच्छाल हासिल करने के लिए बम को सही एंगल से गिराना जरूरी था और ये तबी संभल था जब बम को ठीक 18 मीटर की उचाए से गिराया जाए उस जमाने में विमान का इंस्ट्रुमेंटेशन जिस तरह तक बिकसित हो पाया था ये बड़ा मुश्किल काम था समस्या का हल निकालने के लिए विमान के निचले हिस्से में दो लाइट बीम्स लगाए गए उन्हें इस तरह सेट किया गया था कि जब प्लेन ठीक 18 मीटर उंचा ओर रहा होगा तब ही दोनों बीम्स मिल सकते थे पम गिराओ भाई उस रात रेडार और एंटी एकराट फारिंग से बचने के लिए 617 स्कौर्डरन के विमान RAF स्कैम्टन से जर्मनी तक सिर्फ साथ मीटर की उंचाई पर ही उड़े थे और जैसा लोग कहते हैं बाकी सब तो इतिहास है बहुत ज्यादा बम टागेट पर ही पड़े थे फिर भी भारी किमत चुकानी पड़ी थी 19 में से 8 विमान बापस में ही लोट पाई थे पूरे युद्ध के दौरान कुल 3500 विमानों का नुसान हुआ था ऐसा माना जाता था कि मार गिराए जाने से पहले एक लैंकेस्टर तीन हफते ही उणाने भर पाएगा बहुत सी मशूर लडाईयों में ये काम्याब रहा था पर युद्ध को ये खत्म नहीं करा पाया था वो काम इसने किया था अगस्ट सन 1945 में हिरोशीमा और नागासाकी पर परमानू बम गिरा कर हवाई बंबारी ने एक बिलकुल नया मगर विभथ सरूप धारन कर लिया था दो परमानू बमों ने मीलों दूर तक मानव सभेता का पिनाश कर डाला था कुछ ही सेकंड़ों में लाखों लोग जान से हाथ दो बैठे थे जापान ने तुरंत ही अमरीका के सामने हत्यार डाल दिये थे दूसरा विश्विद लगबग तभी खत्म हो गया था एक बॉमर के लिए सबसे काम्याब मगर सबसे शर्मनाक दिन था थोड़ा फेर बदल जरूर किया गया था पर ऐसे ही B-29 सूपर फोर्ट्रेस बॉमर ने वो घिनोना बम गिराया था अमरीकी वायू सेना में इसे सन 1944 में शामिल किया गया था वो अब तक का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली बॉमर था और सबसे महत्वपूर बात ये थी कि ये यूरोप से उडान भर कर सुदूर पूर्व के देशों पर हवाई हमला कर सकता था एक आम लैंकेस्टर बॉमर बम गिराने की मुहिम के दोरान करीब 1600 किलोमेटर तक उड़ सकता था बी-29 इससे चार गुना ज़्यादा उड़ सकता था अपनी कुछ खास विशेश्टाओं के कारण ही बी-29 की रेंज इतनी बड़ी हो सकी थी इसके चारो इंजनों की शमता बढ़ाकर 9000 हॉर्स पाउर कर दी गए थी जो लैंकेस्टर से करीब 50 प्रदिशत ज्यादा थी इसलिए वो तेजी से ज्यादा दूर तक जा पाता था और इनी विशेश्टाओं की वज़े से ये विमान 9000 मीटर से ज्यादा की उचाए पर उड़ पाता था लंबी उडान के दोरान फाइटर प्रेंस के संभावित हमलों से बज़ पाता था विमान को इतनी उचाए पर ले जाने के लिए जहां हवा कम होती है इसका विंग स्पैन 43 मीटर रखा गया था इस उचाई पर हवा की कमी के अलावा उसका तापमान जमाव बिंदू से 50 डिगरी नीचे होता है इसलिए B-29 ऐसा पहला बॉमर था जिसके अंदर का दबाव पढ़ा कर उसे बाहर के बातावरन से सील कर दिया गया था केबिन का तापमान और दबाव आराम दाएक बना रहता था सबसे बढ़िया नजारा इसके कॉक्पिट में बैठने वाले को मिलता था ऐसा लगता था कि आप एक एरोडाइनमिक ग्रीन हाउस में बैठे है B-29 में कोई गंच चलाने वाला नहीं होता था इसकी बजाए इसमें दस गंज ऐसी लगी थी जनी रिमोट से चलाया जाता था कम लोगों की जान खतरे में पड़ती थी पर B-29 में बम का निशाना लगाने वाले की जान यहां आगे के हिस्से में बैठने के कारण कुछ ज़्यादा ही खतरे में रहती थी बंबारी के मामले में अमरीकी रणनीती बिटिश रणनीती से बिलकुल अलग थी नागरिकों की जान न जाए इसलिए शुरुआत में अमरीका इंवस्ट्रिल टागेट पर बंबारी करता था सही टागेट चुनने के लिए नई कंप्यूटर बॉम साइट का आविशकार हॉलन वासी काल नौडन ने किया था जो करीब करीब लैंकस्टर के निशाना लगाने की प्रणाली से काफी कुछ मिलते जुलती थी विमान की उंचाई उडने की रफ्तार दिशा बंब की अंतिम रफ्तार आदी बातों का ध्यान रखते हुए बंब गिराने का समय तैय किया जाता था ये सिस्टम और एक कदम आगे था पहली बार ऐसा हुआ था कि बंबारी के दौरान विमान का नेंतरन भी इसके पास चला जाता था बंब गिराने का काम आटोमेटिकली किया जाता था इंसानी घलती के संभावना खत्म कर दी गए थी जब जापान के विरुद चल रहे युद्व में गर्महाट आई तब अमरीका की रननीती में बदलाब आया अब वो खास टागेट्स पर हमलों को केंदरित करने की बजाए रिहाशी इलाकों पर भी जोरदार हमलों की बात सोचने लगे थे इसी रननीती के कारण हिरोशीमा और नागासाकी पर दो परमाणू बम बिना आगे पीछे सोचे गिराए गए थे बी-29 बॉमर्स ने इतिहास के इन सबसे बिद्वनस्वत बमों को गिराया था और एक नजरी से देखें तो वो दुनिया के सरवश्रेष्ट ऐसे बॉमर थे जो पिस्टन इंजिन से चलते थे और ये उनके द्वारा किये गए आखरी महत्वपून हमले थे 1950 के दशक में कोरियाई उद्व में भी इनका इस्तेमाल हुआ था पर एक नई टेक्नलोजी आ जाने की वज़े से अचानक ही इनका इस्तेमाल रुखसा गया जेट इंजिन आ गये होश्यार बम बनने लगे विमान उड़ाने और निशाना लगाने की नई तकनीक विकसित हो गई और छोटे विमान बनने लगे इस तरह के टॉनेरो जी आर फोर एक शांदार विमान है जिसे चलाने वाले पाइलर्स को बेहर्ट स्किल्ड होना चाहिए इनकी ट्रेनिंग में चार साल लगते हैं और लाखो पाउंड खर्च होते हैं जिट एंजिन के आजाने से बॉमर्स के डिजाइन में एक क्रांतिकारी बदलाव आया अब उतने बड़े विमान, उतनी उची उडान और उतने भारी भरकम बम्मों का बनाना जरूरी नहीं है इस बॉमर्स का विंग स्पैन सिर्फ 14 मीटर है, इसलिए ये चोटा, तेज और बवा का फुर्तीला है कई दशकों तक बड़े से बड़े बॉमर्स बनाये जाते थे, लेकिन एक आया कि ये चोटे होना शुरू हो गए, पुराने बॉमर्स के आकार के हो गए जान बचाना ही इसका मुख्य कारण है, उचाई पर उड़ना सुरश्चित रहने का तरीका था लंबी दूरी की मुहिम पर जाने वाले बॉमर को सफिस्टिकेटेड रिडार, धरती से हवा में मार करने वाली मिसाइल और सूपर सॉनिक फाइटर्स का सामना करना पड़ता है टॉर्नेडो की रणनीती है रिडार की नजरों से नीचे तेज उडान भरो, अगर दुश्मन के इलाके में देख लिया चाए, तो टॉर्नेडो के पास बचने के कई तरीके है, दुश्मन को पीछे छोड लॉट आना सुरक्षा का बुनियादी तरीका है, और इसके लिए बहुत ज़्यादा पावर की दरुवत होती है, टॉर्नेडो में दो टर्वो यूनियन आर्वी 99 जेट एंजिन लगे है, ये इसे साड़े 200 किलो मेटर परती घंटे की सूपर सॉनिक स्पीड दिलाते है, एंजिन का थ्रस्ट 41 किलो तक होता है, आफ्टर बरनर्स का उप्यो गए है, ये अपना आकार बदल सकते हैं, दूसरे शब्दों में कहें तो अज्जस्टिबल होते हैं, उनान के दौरान अलग अलग रफ्तार पर ज्यादा से ज्यादा अजिल्टी देने के लिए विंज अज्जस्ट होते हैं, इन्हें आगे लाने से धीनी रफ्तार पर वि प्रक्षा गन पर 27 मिलिमीटर बोर की बाउजर एक मिनिट में 1700 राउंड फायर कर सकती है एक विमान के तरह इसमें चाहे जितने भी खूबिया हो पर इन बमों के बिना वो किसी काम की नहीं है इन बमों ने ही इसे एक कारगर बॉमर बनाया है परमपरागत बमों को सिर्फ प्रक्षेपित किया जाता था वो बलिस्टिक होते थे उनके लिए टागेट ढूना किसी और की जिम्मेदारी थी उनके पास अपनी कोई शमता नहीं थी और सही जगे गिराना बहुत जरूरी था आज के जमाने के बम विमान के संपर्क में रहते हैं सही तागेट पर सही प्रकार से प्रहार के लिए ये जरूरी है इन बमों को इन पर लगे GPS को विमान से निकलने वाली अद्रिश लेजर क्रेणों द्वारा निर्देशित किया जाता है इसकी accuracy ने इस बम को ज्यादा विधभनसक बना दिया है अब ज्यादा बड़े बम ले जाना ज्यादा बड़ी संख्या में बम ले जाना बिलकुल भी जरूरी नहीं है तॉनेडो ये काम अब सिर्फ एक बम से कर पाता है ऐसा दावा है कि पेव वेव्स जैसे बम किसी خاص अमारत के किसी खास कमरे को निशाना बना सकते है पुराने जमाने के बॉमर्स के साथ ये संभप नहीं था ठर ये विमान और इसके हथ्यार दिन होया राग किसी भी मौसम में अपना काम कर सकते है दूसरे विश्वयुद्द की नैविगेशन टेकनोलोजी अब और भी विकसित हो गई है GPS और टरेन फॉलो करने वाले रेडार की मदद से कंप्यूटर बहुत अकुरिट निशाना लगाते है बंबारी अब पुराना किसमत का खेल नहीं रह गई है टॉर्नेडो के पालेट को हर समय इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि वो कहा है और उसे किस चीज को निशाना बनाना है एक्राफ के कंप्यूटर जो जानकारी इकठी करते हैं वो पालेट के सामने इस हेड डिस्प्ले पर आ जाती है तो इसे उडाने जाने को कैसा लगता होगा मैं इसे सच में तो उडा कर नहीं देखाूना तक्योंकि ट्रेनिंग के ली मेरे पास चार साल का समय नहीं है पर मेरे लिए और इसे सीखने वाले पालिट्स के लिए जो simulator बनाया गया है उसमें बैठ कर हम अपनी गलतियां पहले ही कर सकते हैं ये एक विशाल computer game जैसा है विमान उडाने के सारे functions और पूरा romance आप महसूस कर सकते हैं तो शुरू करते हैं उडान से जुड़े सभी parameters यहां तक की दुनिया के किसी भी खास इलाके के किसी खास समय के मौसम के हालात भी इसमें प्रोग्राम किये जा सकते हैं पुराने बावर्स की तुनना में सबसे बड़ा बदलाव इसे चलाने वालों की संख्या में आया है यहां दो लोग बैठ सकते हैं एक पाइलट और दूसरा वेपन्स ओपरेटर तो क्यों मैं एक चक्कर लगाया जाए चले जब कॉक्पिट बंद हुई तब मुझे इस बाग का सही एहसास हुआ कि यहां कितनी कम जगह है सिर और कंदे हिला पाने के लिए कुछ भी करने के लिए जगह नहीं है मैं पूरी तरह से कंप्यूटरों से घिरा हुआ हूँ थोड़ा सहम सा गया हूँ अगर आप पस्नल कंप्यूटर ठीक से समझते नहीं है तो आपको यहां नहीं होना चाहिए दोनों आफ्टर बॉनर जला दिये गए है हमें जल्दी से जल्दी टेक ओफ स्पीड हासिल करके जमीन छोड़नी है शूली से सबाथ तीसद किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार सिर्फ बीस सेकंड में मुझे 900 किलो का पेववे त्री बं गिराना है जो हमारे राइट विंग के नीचे लटका है एक टापू पर हध्यारों का जखीरा उडाना है हम आवाज की रफ्तार से थोड़ी कम रफ्तार पर नीची उडान भरेंगे रफ्ता है हमला शुरू हो गया है ये कुछ बात भी जैसे ही हमले के लिए बिमान मुला उस पर और उसमें बैठे पालर्स पर फो जी का दबाब था पालर्स ने विशेश जी सूट पहन रखे है इसलिए कि आखों के आगे अंधेरा नचा जाए दिमाग में खून का आना जाना ज्यादा ना बढ़ जाए टागेट राइट विंग से कुछ हट कर है मेरा काम है कि लेजर को टागेट पर लोड कर दू ताकि बम को गाइड किया जा सके बम चल पड़ा है जी फोर्स बहुत ज्यादा होती है, रफ्तार ज्यादा होती है भिमान में मौझूद टेकनलोजी बेहत उन्नत है पाइलट अपनी मानसिक और शारिरिक शमताओं की सीमा पर पहुँच जाते है कौन विश्वास करेगा कि इस सब की शिरुवात सौ बरसों से भी कम समय पहले लक्री और कपड़े से बनी फ्लाइंग मशीन से भी थी